नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब आज हम बात करने जा रहे हैं महिंद्रा का M-Protect Coach Scheme जो की COVID Health Insurance है तो सबसे पहले जान लेते हैं कि कौन-कौन से वेहिकल जो सेगमेंट है उसमें आता है वो eligible रहता है यह वन मन्त की है अभी जो duration है इसका वन मन्त का है जो की एक जून से start है जून मन्त के लिए ही रहेगी अपनी इसमें आप एक लाग का जो insurance है जिसमें जो age है वो 60 तक है महिंद्रा ने जो 60 तक जो age वाले हैं वो customer इसका फाइदा उठा शकते हैं इसमें जो cover रहेंगे इसमें आपको all covid related treatment expenses cover रहेंगे इसमें आपको hospitalization या home care coverage भी मिलेगा home care में आपको 10,000 रुपे तक का आप इसमें claim कर सकते हैं इसके लिए आपको proper जो भी paper bill वगरा prescription report आपको submit करानी पड़ेगी इसका जो waiting period है 15 दिन का रहेगा from date of coverage start date इसमें शिर्फ जो owner हैं जिसके नाम गाड़ी रहेगी शिर्फ वही cover हो पाता है ना कि family member इस policy का जो time रहेगा वो एक साल का रहेगा इसमें क्याक्य documents चाहिए पर वो देख लेते हैं इसमें महिंद्रा में आपको जो जो document से submit कराने पड़ेंगे इसमें सबसे पहले विकल की ID जैसे इंचन नंबर चेसी नंबर हो जाएगा invoice हो जाएगा उसके बाद आपको उसमें delivery date customer का नाम date of birth gender आप नोमनी भी उसमें submit कर सकते हैं मोबाइल नंबर आपका address आपका pin code email ID और pen card यह आपको सारे आपको form में submit कराने पड़ेंगे इसके बाद आपका एक individual certificate जो आपको issue होता है वो मिलेगा master policy के जो अंडर आता है और जैसे आप यह सारी चीजे submit हो जाती है तो customer को एक message आता है code digit team की तरफ से customer सबसे अच्छी चीजी है कि आपको इसमें WhatsApp नंबर आपको इसमें submit कराना पड़ेगा जो आपको certificate मिलेगा वो WhatsApp पे भी आपको आप उसमें ले सकते हैं WhatsApp Facility भी महिंदरा ने आपको दी हुई है जो individual certificate है वो आपको 17 दिन के अंदर मिल जाता है जब भी आप अपना data submit करा देते हैं तो मैं आपको link में toll free number और आपको जो जिस पे आपको अपने document submit कराने है करोना कोच आप उसमें तो आप वो भी जमा करा सकते हैं इसके लापको मैं WhatsApp नंबर भी आपको submit करा दूँआ और इसमें जो क्या क्या documents required रहेंगे claims के लिए उसमें सबसे पहले इंचोर जो भी patient का नाम hospital का नाम address आपको treatment की detail जो हूँ वो submit कराने पड़ेगी policy number इसके लापको जो भी आपको admission जब आपने hospitalized हुए हो और discharge date है वो भी आपको submit कराने पड़ेगी और जो भी आपका estimate actual है आप वो भी दे सकते हो कि हाँ हमारा इतना खर्चा हुआ है इसके अलावा आप मैं जो link share करूँ उसमें आपको जो जो hospital इसमें cover होते हैं वो मैं आपको इस आपको link मैं वो आपको provide करा दूँआ तो इस video को share कीजिए like कीजिए और कुछ आप M protect cause के जो scheme है उसके बारे में और कुछ जानना चाते है तो कमेंट स्पी कीजिए थेंक यू